तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है और इसमें रिलेटिव वेलोसिटी यूज होता है। जनरली कोई भी अच्छा बच्चा है तो अगर क्वेश्चन करता है तो ये सवाल उसके डाउट में ज़रूर आता है। ये कहता है simple pendulum having bob of mass m is hanging in a ship along the equator from east to west. ठीक है, शिप किधर जा रही है, वेस्ट, वेस्ट से ईस्ट से वेस्ट जा रही है। ठीक है, तो अगर मैं पहले अर्थ अगर मैं बनाऊं, यहाँ पर तुम देखोगे पहला जो पार्ट है, अगर तुम सॉल्व करने की कोशिश करोगे पार्ट ए, तो सबसे पहले देखो अगर सिंपल pendulum है और अगर एक बॉब है और ये सब कुछ रेस्ट में है, तो इस स्ट्रिंग में जो टेंशन है वो टी नॉट है और वेट एम जी है। तो टेंशन टी नॉट की वैल्यू वेट एम जी, मतलब जी उस प्लेस पे, मतलब इक्वेटर पोल जहाँ भी होगा वहाँ का जी है भाई, ठीक है ना। तो ये हमें ये तो क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है। कहते हैं कि when the ship is stationary with respect to water, tension in the string is T naught. मतलब वाटर के रिस्पेक्ट में शिप जो है वो रेस्ट में है, मतलब शिप चल नहीं रही है अगर कोई वाटर से देखता है तो। Uh, find the speed of the ship due to rotation of earth about its own axis. मतलब अगर शिप, uh, uh, स्पीड निकालना, शिप का स्पीड निकालना है, अगर अर्थ अपनी एक्सिस पर ओमेगा से घूम रही है, ये बात समझना, तो अर्थ ऐसे घूम रही वेस्ट से ईस्ट, तो ये जो है ये इक्वेटर है और ये इक्वेटोरिकल प्लेन है, इस पे रहने वाले जो लोग हैं, यहाँ पर एक बेसिकली एक शिप है। तो ये जो शिप है वो तुम देखोगे दिस इज द बोट, और ये यहाँ पर एक शिप है, एक बोट है, जो ये जो लाइन है जो ईस्ट है, इक्वेटर से ऐसे जा रही, ईस्ट से वेस्ट जा रही है शिप, तो ये वेस्ट है, तो ये बेसिकली शिप है और इस पे कोई ऑब्जर्वर है लाइक दिस ये। तो आई होप कि यह समझ में आ रहा होगा आपको। तो ये जो शिप है, अगर मैं अर्थ के एक्सिस, ध्यान देना axis of rotation, earth omega से रोटेट कर रही है, और अगर मैं अर्थ के फ्रेम से ही देखता हूँ, भाई अर्थ पे कोई शिप रुकी हुई है, समुंदर है, समझ रहे हो ना, ये ओशियन है, ओशियन है और इसमें कोई शिप है और शिप रुकी हुई है, तो जब तुम देखोगे भाई शिप, तो तुम यहाँ से खड़े होके देखोगे बाहर से शिप को, तो तुम्हें शिप तो रेस्ट में ही नज़र आएगी ना, क्योंकि अगर शिप अगर वाटर के रिस्पेक्ट में रेस्ट में है, समझ रहे हो, शिप अगर वाटर के रिस्पेक्ट में रेस्ट में है तो अर्थ केवल घूम रही है यह इधर, ठीक है, तो शिप भी तो इधर ही जा रही है, तो ओमेगा इज इक्वल टू क्या हो गया, रिलेटिव ओमेगा जीरो हो गया, तो लीनियर स्पीड कितनी हो गई, जीरो हो गई। मतलब पहला वाला जो solution है, पहला वाला जो पार्ट है ए, वो क्या है उसका, हाँ उसका जो स्पीड है अर्थ के रोटेशन की वजह से अर्थ पे देखोगे तो कोई भी चीज़ हमें रेस्ट में ही दिखाई देती है, तो linear speed E B V equal to zero. तो अगर भी जीरो है तो उस वक्त जो टेंशन है वो टी नॉट है, ठीक है। When the ship is stationary with respect to water, tension is find the speed of the ship due to rotation of earth. अगर केवल अर्थ रोटेट कर रही है तो उस समय जो टेंशन है वो टी नॉट है। बात समझ में आया? तो अब यहाँ से तुम देखोगे और इसी टी नॉट की वैल्यू एम जी के इक्वल है और जी एट इक्वेटर पे, ये सब कहानी इक्वेटर पे हो रहा है। तो पहला पार्ट यही है, आई होप कि पहला पार्ट क्लियर हो गया होगा। चलो दूसरा पार्ट अगर देखोगे तो दूसरे पार्ट में क्या कर रहे हैं कि find the difference between the tension T naught, मतलब जब शिप रुकी थी उसमें सिंपल पेंडुलम था तो उसमें टेंशन कितना था, टी नॉट था, and the earth attraction on the bob, मतलब टी नॉट और अर्थ का अट्रैक्शन। तो अर्थ का अट्रैक्शन पार्ट बी अगर हम लोग सॉल्व करें तो ध्यान से समझना अच्छे से, क्योंकि एक ही बस एक ही वीडियो देख लोगे मेरा तो डाउट तो तुम्हारा हंड्रेड परसेंट क्लियर हो ही जाएगा, थोड़ा सा भी तुम्हारा ठीक ठाक है पहले से अंडरस्टैंडिंग। तो अर्थ देखो अभी इस वाले सिचुएशन में क्या कर रहे हैं कि ये सब कुछ इक्वेटर पे है भाई, तो अगर इक्वेटर पे है शिप तो सिंपल पेंडुलम यहाँ इक्वेटर पे है, दिस इज द बॉब, और वो बॉब इस स्ट्रिंग से अटैच है, ठीक है। तो अगर इस स्ट्रिंग से अटैच है अर्थ का अट्रैक्शन, अब अर्थ अगर तुम देखोगे यहाँ पे तो अर्थ इसको अट्रैक्ट करे इधर की डायरेक्शन में, तो अर्थ कितने से अट्रैक्ट कर सकती है बोलो, तो अर्थ अट्रैक्ट कर सकती है अपनी जो फोर्स है इस पॉइंट पे जो एम जी से, और इस वक्त जो इसमें टेंशन है, ठीक है, जो टेंशन है वो बेसिकली टी टी नॉट तब था जब अर्थ रुकी हुई थी, ये स्टेशनरी थी। तो ये जो टेंशन अर्थ जो अर्थ अट्रैक्ट कर रही है अभी इक्वेटर पे, समझ रहे ना, ये इक्वेटर पे, तो अर्थ रोटेट भी कर रही ना अपने एक्सिस पर, ओमेगा से रोटेट कर रही, लेकिन शिप रुकी हुई है, ठीक है। तो तुम यहाँ से देखोगे तो इस जो इस टेंशन की जो वैल्यू होगी वो एम जी डैश होगी। जी डैश क्या है, इस समय जी डैश की वैल्यू है जो कि इक्वेटर पे है। तो सिंपल सी बात है, ये यहाँ से अर्थ का अट्रैक्शन अगर मुझे निकालना हो तो अर्थ सिंपली जब रुकी हुई तो यहाँ से एम जी की वैल्यू डाल दो तो G minus R omega square cos square lambda होता है और लैम्डा जीरो होता है इक्वेटर पे। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ M G minus R omega square M R omega square that is T naught. What is, यहाँ से तुम देखोगे तो अर्थ का जो अट्रैक्शन है यहाँ से आर ओमेगा स्क्वायर एम कॉमन हो जाएगा, एम जी और माइनस टी नॉट। तो M G minus T naught क्या है भाई, तो एम क्या है भाई, एम जो है, एम जी जो है अर्थ का अट्रैक्शन है, जब अर्थ रेस्ट में थी, अर्थ का अट्रैक्शन है, this is the attraction of earth, जब अर्थ रेस्ट में थी भाई तो, और माइनस टेंशन, ठीक है ना, टेंशन जब और चल ही नहीं रहा था, टेंशन इन सिंपल पेंडुलम, और इसका जो डिफरेंस है वो आर ओमेगा स्क्वायर एम के इक्वल आ जाएगा। This is the final solution, ये जो है इसका आंसर है, this is the final solution, this is the part B. तो आई होप कि पार्ट बी आपको समझ में आ गया होगा। चलो बात करते हैं पार्ट सी। अभी तक शिप रुकी हुई थी किसके रिस्पेक्ट में, अर्थ के रिस्पेक्ट में। अर्थ रोटेट कर रही थी मेरे भाई, तो शिप रुकी हुई थी। अगर शिप रुकी हुई अर्थ रोटेट करे, लेकिन अब कहानी क्या है, ship is sailing at speed V and tension in the string. अब जो है शिप भी चलने लगी, तो शिप किधर जा रही है, ईस्ट से वेस्ट। तो जब शिप चलने लगेगी तब कहानी अलग हो जाएगा भाई, रिलेटिव वेलोसिटी आ जाएगा। तो पार्ट सी अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो पार्ट सी में देखो शिप चलने लगेगी, तो शिप अगर मूव करने लगेगी यहाँ से, तो ये जो है ये अपना शिप है और शिप चलने लगी मेरे भाई यहाँ से, ये जो है इक्वेटोरियल प्लेन है और इस पे शिप है, ठीक है, ये अपना शिप है और ये शिप इधर जा रही है, इधर को जा रही है, इधर, और ये अपनी एक्सिस पर स्पीड भी से जा रही है। तो स्पीड भी से किसके रिस्पेक्ट में जा रही है, ये स्पीड किसके रिस्पेक्ट में है, ये बात समझना है। तो जब कुछ बताया नहीं गया तो ये जो स्पीड भी दिए हैं वो तो मैं अर्थ के रिस्पेक्ट में लूँगा ना, शिप का स्पीड अर्थ के रिस्पेक्ट में। तो अब मैं इसकी स्पीड अगर बाहर स्पेस, स्पेस से मैं देखता हूँ बाहर से, अगर कोई ऑब्जर्वर बाहर में है और वो इस शिप को देखेगा, समझ रहे, ये ऑब्जर्वर अगर कोई बाहर है वो इस शिप को देखेगा तो बेसिकली वो क्या देखेगा यार, उसको अब उसको तो दो दो स्पीड तो दिखाई नहीं देगी ना भाई, उसको तो एक ही स्पीड लीनियर स्पीड दिखाई देगी। तो उसको लीनियर स्पीड मान लेते हैं, tangential speed, speed of ship with respect to observer ये है। तो ये किस, ये दिखाई दे रही है, ये सर्कल में इस ऑब्जर्वर को दिखाई दे रही है, ये सर्कल में ऐसे जा रही है शिप, तो उसको ये वाली स्पीड दिखाई दी, इस सर्कल का रेडियस आर है। बात समझ में आया? तो इसका मतलब ये हुआ कि इस समय जो सिंपल पेंडुलम है शिप में, उस, उस वो वर्टिकली, हाँ जो सिंपल पेंडुलम है वो भाई वो तो वर्टिकल होगा ना, सिंपल पेंडुलम इक्वेटर पे कैसे होगा, तो सिंपल पेंडुलम इक्वेटर पे ऐसे होगा भाई। थोड़ा सा यहाँ अपने आप को रोकना, मैं ये कह रहा हूँ, थोड़ा सा अपने आप को स्टॉप करना, रोकना और विजुअलाइज करने की क्वेश्चन सोचना, प्रैक्टिकल लाइफ में सोचना कि मैं क्या क्या बताया हूँ। तो ये जो टे, ये टेंशन टी है और यहाँ से तुम बात करोगे तो ये वाली जो है, तो ये बॉब ये बॉब mass m था और टेंशन टी नॉट था, ठीक है। तो ये वाली जो चीज़ थी, तो यहाँ से तुम देखोगे तो अब अर्थ ये लीनियर स्पीड इसकी भी है, ऐसे लीनियर स्पीड भी है, और ये speed of ship with respect to observer है और ये रेडियस आर है। तो ये कुल मिला के सर्कल में चल रहा होगा, तो सर्कल में चल रहा होगा तो क्या लॉजिक बना, तो लॉजिक बना इसके ऊपर जो टेंशन एम जी लग रहा है, एम जी माइनस इस वक्त जो टेंशन लग रहा है T minus M velocity M B centripetal force M velocity of ship with respect to earth M V square over divided by radius R, ठीक है। तो ये वाला अगर लॉजिक, अगर इस लॉजिक को मैं सॉल्व करने में सफल हो गया, ठीक है, तो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले हम स्पीड ऑफ शिप निकाल लेंगे, समझ रहे हैं, ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में। तो जो स्पीड भी दिए थे वो ये इक्वेशन फर्स्ट है, यही हमें सॉल्व करना है और इसी को हमें कंक्लूजन में लाना है। तो सबसे पहले हम पहला इक्वेशन ले लगते हैं, जो फर्स्ट इक्वेशन इन्होंने दिया था कि अर्थ की शिप की स्पीड कितनी थी बी, तो मैं यहाँ से लिखूंगा velocity of ship with respect to earth, तो velocity of ship minus velocity of earth, तो वेलोसिटी ऑफ यहाँ से, तो वेलोसिटी ऑफ जो शिप है वो बेसिकली देखो शिप जा रही है इधर के डायरेक्शन में, तो इधर ईस्ट से वेस्ट में निगेटिव ले लेता हूँ, तो माइनस बी, ठीक है, velocity of ship with respect to earth. ये दूसरी बात velocity of velocity of earth with respect to observer, कोई ऑब्जर्वर है जो स्पेस से देख रहा है तो velocity of earth minus velocity of observer A is equal to R omega, this is the equation number two. तो अगर मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूँ, इन दोनों को ऐड कर देता हूँ तो मुझे क्या मिलने वाला है, ये कट जाएगा, तो velocity of ship minus velocity of observer और आर ओमेगा और माइनस बी ए। तो finally this is the velocity of ship with respect to observer in space R omega minus B. तो ये वाली जो चीज़ क्या है, तो ये बेसिकली भाई ये बेसिकली क्या है, velocity of ship with respect to observer है। तो velocity of ship with respect to observer यही है। तो अब कुछ नहीं करना है, इसको हमें ले जाके आर ओमेगा माइनस बी को अपने पहले वाले इक्वेशन में रख देना है। तो पहले वाले इक्वेशन में अगर मैं रखूं तो उसके बाद सॉल्व कर लेना है, तो यहाँ से आ जाएगा बोलो M G minus T is equal to M upon R और इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर बोले तो is equal to R omega minus V का होल स्क्वायर। तो आर ओमेगा माइनस वी का स्क्वायर इज इक्वल टू, तो यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे तो हमें क्या चाहिए, टेंशन टी। तो एम जी माइनस, यहाँ से, एम यहाँ से कॉमन आ जाएगा और ये आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर यहाँ रह जाएगा और आर आ जाएगा और ब्रैकेट में बचेगा one minus V upon R omega का whole square, that is tension T. तो टेंशन टी की वैल्यू यही आ जाएगी। हम्म, हम्म। तो टेंशन टी की वैल्यू हमें चाहिए, तो टेंशन टी की वैल्यू यही आ जाएगी। अब इसको सॉल्व करोगे तो तुम देखोगे कि V is very very less than R omega. तो बाइनोमियल थ्योरम लगा दें, यहाँ बाइनोमियल अजम्पशन लगा दें, तो M G minus M R omega square is equal to one minus two times V over R omega और is equal to tension T. अब इसको सॉल्व करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ से M G minus M R omega square और माइनस यहाँ से टू भी ए रहेगा और आर ओ आर ने तो ओ एम और एक ओमेगा रहेगा, दैट इज टेंशन टी। और अगर तुम शुरू से देखोगे तो ये वाली जो value M G minus M R omega square ये is equal to T naught है और minus two M V omega that is tension T. इसका मतलब ये हुआ कि जो नया टेंशन टी की, जो नया टेंशन टी आएगा, यहाँ से तुम देखो ये प्लस आ जाएगा ना भाई, माइनस माइनस प्लस आए। This is the final solution, this is the new tension on the spring. तो फाइनली आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो ये रिलेटिव वेलोसिटी का था, थोड़ा सा आप, अ, दिमाग लगाना, विजुअलाइज करना, सोचना कि कैसे हुआ है।